नमस्कार किसान मित्रों, आप कैसे हो? आप अच्छे होंगे। आज बात करेंगे आलू के बारे में और आलू में कौन सा नाम का रोग आया है और आलू में कौन सा खाद डालने से साइज अच्छी बनती है, उस वीडियो में आज आप देखेंगे। किसान मित्रों, आप प्लॉट देख रहे हैं, वो अभी प्लॉट में जो ग्रीनरी है वो एक अच्छी है और जो वो प्लॉट में आप देखते हैं वो अभी चालीस दिन का हुआ है, तो उसकी प्लॉट अच्छी है और उसकी ग्रीनरी भी अच्छी है। तो आज जो बताएंगे वो झुलसा नाम का रोग कैसा है, तो वो जो अभी वो पत्तियों पे देख रहे हैं वो एक झुलसा नाम का रोग है, तो उसको सही टाइम पे उसको दवाई का छिड़काव करना चाहिए तो वो रुक जाता है, आगे विस्तार से बढ़ता नहीं है। तो किसान मित्रों, तो आप देखते हो प्लॉट में एक ग्रीनरी अच्छी है और झुलसा नाम का रोग है वो एक कम है। तो मैं ये बताता हूँ ये आलू में कि उसकी साइज साइज में आपको निकाल के आलू दिखाएंगे उसकी साइज कैसी बनी है, वो दिखाएंगे चालीस दिन में उसकी साइज कैसी है। तो उसमें साइज तो एक अच्छी दिख रही है, अभी चालीस दिन का ही हुआ है आलू, उसमें तीन बड़ा हुआ है और बाकी का जो छोटा है अभी चालीस दिन हुआ है, अभी तो उसका टाइम ही साइज का अभी चालू हुआ है। तो उसमें जो खाद डालेंगे तेरह जीरो पैंतालीस, तो उसकी साइज कंप्लीट भी हो जाएगी। और खाद में तो डालने की बात ये है कि तेरह जीरो पैंतालीस है, जीरो जीरो पचास है, और डालने से उसकी साइज मेंटेन हो जाएगी। उसका जो मूल का डेवलप भी है वो एक अच्छा हुआ है, उसका मूल एक ज़्यादा हुआ है, तो उसको साइज तो उसकी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, वो बन जाएगी। बाकी आप जो प्लॉट में देखते हैं वो उसको जो ग्रीनरी है वो जितनी ग्रीनरी ग्रीनरी होगी इतना क्लोरोफिल ज़्यादा होगा। तो अभी मैं दिखाता हूँ जो पत्तियों के वो एक अच्छा है और उसकी ग्रीनरी है वो एक अच्छी है और एक बढ़िया है। तो अभी जो मेरे हाथ में जो उसका जो आलू का छोड़ है वो आप देखते हैं तो आलू का छोड़ एक अच्छा है। अभी उसमें रोग की जो मात्रा कहते हैं वो कम आए, उसमें जो क्लोरोफिल बनता है वो जो पत्तियों में क्लोरोफिल बनता है, क्लोरोफिल बन के उसमें खुराक के रूप में अंदर कन्वर्ट करता है, तो उसकी साइज बन जाती है, तो उसका क्लोरोफिल अच्छा बन जाता है।